अस्सलाम वालेकुम, welcome back in Aaysha Ka Kitchen. आज आयशा के किचन में बन रहे हैं Suji Ke Laddu. Suji Ke Laddu बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम सूजी ली है, 300 ग्राम शक्कर ली है, पिसी हुई शक्कर है, इसके साथ में इलायची को भी पीस लिया है, एक कप दूध है, मिक्स ड्राई फ्रूट्स हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू, बादाम, किशमिश और चारोली ली है। 100 ग्राम मावा लिया है और ये खोपरा बूरा है। ये फूड कलर है, फूड कलर ऑप्शनली है। मावा अधिकतम हमें सूजी के बराबर लेना है और मिनिमम 100 ग्राम लेना है। थोड़ा सा घी मैंने कढ़ाई में गरम किया है, अभी सूजी को सेक लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से हम ये टेस्टी लड्डू बना सकते हैं। अगर आप ऐसे ही आसान रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मैं जो भी नया नया वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। 15 मिनट में ये लड्डू हमारे बन जाएंगे। ये सूजी का रंग बदलना शुरू हो गया है और अच्छे से खुशबू आ रही है। इस सूजी को हमें डार्क नहीं सेकना है, रंग बदलना शुरू होगा और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये इसका रंग बदल चुका है, अब इसे मैं एक प्लेट में निकालूंगी। मावा और शक्कर दोनों को हम गरम कर लेंगे। ये मावा और शक्कर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस मावे और शक्कर में मैं थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ। दूध मिक्स करने के बाद हम ये फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर डालने के बाद हम ये सिकी हुई सूजी इसमें डाल देंगे। सूजी मिक्स करने के बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ढक कर रखेंगे। लगभग 5 मिनट तक मैंने इसे ढक के रखा है। अभी ये गर्म ही है। अब इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स मिक्स करूंगी। ये सूजी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। ड्राई फ्रूट्स मिक्स करने के बाद इसके हम लड्डू बना लेंगे। ये लड्डू बनाकर इसे हम इस तरीके से खोपरे में लपेट देंगे। ये बहुत ही टेस्टी लड्डू हैं।
बोलेंगे।
ये हमारे Suji Ke Laddu कंप्लीट है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट से करिएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।